कौन है बीजेपी विधायक मदल विरुपक्षप्पा, जिनका बेटा घुसखोरी में हुआ गिरफ्तार? क्या विधायक जी ने भी कमाई काली दौलत? कर्नाटक में इस साल विधानसभा चुनाव है। सभी राजनीतिक दल चुनाव की तैयारियों में जुटे हैं। कर्नाटक दक्षिण भारत का इकलौता राज्य है जहां बीजेपी सत्ता में है। इसी बीच कुछ ऐसा हुआ है जिस पर बीजेपी सरकार घिर गई है। कर्नाटक में सरकारी करप्शन का मुद्दा फिर से गर्मा गया है और ये बीजेपी के लिए मुसीबत बन सकता है, क्योंकि इस बार आरोप पार्टी के दिग्गज नेता और विधायक मदल विरुपक्षप्पा और उनके बेटे प्रशांत पर लगा है। दरअसल बीजेपी के एक विधायक पर रिश्वतखोरी के गंभीर आरोप हैं। बीजेपी विधायक के बेटे को 40 लाख रुपए रिश्वत लेते अधिकारियों ने पकड़ा। विधायक के ठिकानों पर छापेमारी करके 6 करोड़ रुपए कैश भी बरामद किए गए, जिसके बाद विपक्षी पार्टी कांग्रेस बीजेपी पर हमलावर है। घुसखोरी कांड के सामने आने के बाद बीजेपी विधायक ने सफाई भी दी। मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, इसकी जानकारी मुझे मीडिया से मिली। इस बारे में मैंने अपने बेटे से बात नहीं की, वो अभी लोकायुक्त की कस्टडी में है। मैं किसी टेंडर में शामिल नहीं हूं। गौरतलब है कि मदल विरुपक्षप्पा कर्नाटक के देवनागरे जिले की चन्नागरी सीट से बीजेपी विधायक हैं। विरुपक्षप्पा की अपने क्षेत्र में मजबूत पकड़ है। बीजेपी विधायक मदल कर्नाटक के बड़े चेहरे हैं। उन्हें सीएम बसवराज बोम्मई का करीबी माना जाता है। मदल की कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हैं, जिसमें उन्हें बीजेपी के केंद्रीय नेताओं के साथ देखा जा सकता है। इसके साथ ही बीजेपी के विधायक राज्य सरकार के कर्नाटक साबुन और डिटर्जेंट लिमिटेड के अध्यक्ष भी थे। यही कंपनी मशहूर मैसूर सैंडल सोप बनाती है। लेकिन घुसखोरी कांड के सामने आने के बाद उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, जबकि बीजेपी के विधायक के बेटे प्रशांत प्रशासनिक सेवा के 2008 बैच के अधिकारी हैं। फिलहाल वो बेंगलुरु वाटर सप्लाई और सीवरेज बोर्ड के चीफ अकाउंटेंट पद पर तैनात हैं। प्रशांत को पिता के ऑफिस में 40 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया। इसके बाद घुसखोरी कांड के तार बीजेपी विधायक से जुड़े और उनसे पुलिस की पूछताछ की मांग होने लगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रशांत ने एक टेंडर को क्लियर करने के लिए 80 लाख रुपए रिश्वत की मांग की थी, जिसके बाद ठेकेदार ने इसकी शिकायत लोकायुक्त से की। शिकायत पर लोकायुक्त ने प्रशांत को रंगे हाथ पकड़ लिया। दावा किया जाता है कि ये रकम बीजेपी विधायक की तरफ से ली गई है। ऐसे में रिश्वत लेने के इस मामले में पुत्र के साथ पिता भी आरोपी हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।